यहाँ पे कमेंट देख सकते हो, मोबाइल में बहुत सारे ads आ रहे हैं, लेकिन यूट्यूब पे वीडियो देख के लोग बहुत सी सेटिंग कर रहे हैं, लेकिन किसी का भी यहाँ पे ad स्टॉप नहीं हो रहे। लेकिन ad स्टॉप होने के लिए जो मेन सेटिंग है मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ, जिससे आपकी ads problem यहाँ पे दूर हो जाएगी। क्योंकि 2023 में मोबाइल ads जितने भी आ रहे हैं इनका तरीका बदल चुका है। तो चलो यहाँ पे हम फर्स्ट सेटिंग स्टार्ट करते हैं।
सबसे पहले यहाँ पे मोबाइल सेटिंग ऑन करिए। मोबाइल सेटिंग में आने के बाद यहाँ पे हमें ऊपर स्क्रॉल करना है। जैसे हम यहाँ पे ऊपर स्क्रॉल करेंगे, यहाँ पे ऐप एंड परमिशन पे यहाँ पे क्लिक करना है। किसी के मोबाइल में ऐप वाली भी ऑप्शन यहाँ पे हो सकती है, ऐप ओपन कर लेनी है। जैसे आप ऐप यहाँ पे ओपन करते हो, ऐप मैनेजर मैनेजमेंट पे क्लिक करना है और जैसे यहाँ पे क्लिक करते हो आपके सामने सभी ऐप यहाँ पे आ जाएंगे। तब तक आपको क्या करना है, ये सब वाइट यहाँ पे बैकग्राउंड है तो हमें यहाँ पे डार्क मोड ऑन कर लेना है, जिससे हमें पता चले कि ad किस एप्लीकेशन से आ रही है। इनको पता करने के लिए हम यहाँ पे पहले तो डार्क मोड ऑन करते हैं यहाँ पे मोबाइल में। तो मैं यहाँ से डार्क मोड ऑन कर देता हूँ। जैसे डार्क मोड ऑन हो जाता है, अब यहाँ पे आप देख सकते हो सभी एप्लीकेशन हमें साफ दिखाई दे रहे हैं। और यहाँ पे जो मेन एप्लीकेशन है जिस वजह से ads आ रहे हैं, जहाँ पे वाइट सिंबल बना है, ये वाली एप्लीकेशन हमें डिलीट कर देनी है। ये हो गई हमारी फर्स्ट सेटिंग। और इसके बाद जितने भी सेटिंग है वो सभी इंपॉर्टेंट सेटिंग है। तो इसके बाद हम यहाँ से बैक लेंगे जैसे, और यहाँ पे बैक लेते हैं। बैक लेने के बाद गाइज हम यहाँ पे करने वाले सेकंड सेटिंग। यहाँ पे गूगल वाले ऑप्शन में हम चले जाएंगे। तो यहाँ पे जैसे मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे ओपन हो चुका है। जैसे यहाँ पे लोडिंग में टाइम ले रहा है। अब यहाँ पे गूगल में हमें सबसे पहले यहाँ पे ads वाली सेटिंग पे हमें क्लिक करना है। जैसे हम यहाँ पे क्लिक करते हैं, क्लिक करने के बाद यहाँ पे हमें डिलीट एडवर्टाइज़र आईडी यहाँ पे डिलीट कर देनी है। तो यहाँ पे मैं आपके सामने जनरेट करके दिखाता हूँ जो मैंने एडवर्टाइज़र आईडी डिलीट किया हुआ था। मैंने यहाँ पे वापस से मेरा एडवर्टाइज़र आईडी जनरेट किया है। अब यहाँ से डिलीट एडवर्टाइज़र आईडी पे मैं क्लिक करके यहाँ पे मेरा जो एडवर्टाइज़र आईडी है जो मैं डिलीट कर दूंगा, जिस वजह से मुझे ads नहीं आएंगे। इतना हो जाने के बाद मैं वापस बैक लेता हूँ। बैक लेने के बाद अब हम करेंगे गाइस थर्ड सेटिंग, जो बहुत ही इम्पोर्टेंट है और आप सभी लोगों को ध्यान से देखना है। तो यहाँ पे हम सर्च करेंगे डीएनएस। जैसे हम यहाँ पे डीएनएस सर्च करते हैं, प्राइवेट डीएनएस का ऑप्शन शो होगा। यहाँ पे क्लिक करने के बाद जो हमें यहाँ पे डीएनएस प्राइवेट होल्डर यहाँ पे जो ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इस पे हमें टैप करना है। जैसे हम यहाँ पे टैप करते हैं तो यहाँ पे हमें क्लिक कर ऑन रखना है, जिससे क्या है कि प्राइवेट डीएनएस का यूज़ करके हमें कोई भी ads नहीं आएंगी। इतना हो जाने के बाद गाइस यहाँ पे हमें क्या करना है, क्रोम ब्राउज़र में चले जाना है। जैसे क्रोम में आते हैं, क्रोम में आने के बाद यहाँ पे आपको ऊपर थ्री डॉट दिखाई दे रहे हैं आपके राइट साइड में, यहाँ पे हमें क्लिक करना है। जैसे हम यहाँ पे क्लिक करते हैं, यहाँ से हमें सेटिंग वाले ऑप्शन में चले जाना है। सेटिंग वाले ऑप्शन में आने के बाद ऊपर स्क्रॉल करना है और यहाँ पे हमें जाना है साइट सेटिंग वाले ऑप्शन में। तो ये हमें स्टेप बाय स्टेप सेटिंग करना है और इसके बाद हम यहाँ पे कुकीज़ में जाएंगे और हम यहाँ पे इसे सेट करेंगे थर्ड पार्टीज़ कुकीज़ पे। तो ये ऑप्शन यहाँ पे है हमें, जो हम यहाँ पे सेट करते हैं। उसके बाद यहाँ पे थोड़ा सा ऊपर स्क्रॉल करेंगे, नेक्स्ट ऑप्शन यहाँ पे ads वाली दिख रही है। जैसे हम यहाँ पे क्लिक करते हैं, मैंने यहाँ पे ऑफ रखा है, आपको भी ऑफ रखना है। ऑन रखते हो तो आपको यहाँ पे फुल स्क्रीन डिस्प्ले ads आना स्टार्ट हो जाएंगी, जो पॉपअप ads होती हैं। तो इसके बाद गाइस हमें बैक लेना है और ब्लैक बैक लेने के बाद अब हम यहाँ पे पॉपअप ads को ब्लॉक करने वाले हैं। तो जैसे पॉपअप ads पे क्लिक करते हैं, ये भी अगर आपकी सेटिंग ऑन है तो हमें इसे ऑफ रखना है। तो इतना ही बस हमें काम करना है और इतना हो जाने के बाद जो भी हमारे मोबाइल में ads की प्रॉब्लम है वो दोबारा नहीं आएंगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं और एक नेक्स्ट वीडियो में।